प्रेंट्स आज हम आफ प्री पोजीशन को आप तक पहुंचाने के लिए प्रयास करेंगे और चाहेंगे कि आप अटेंटिव हो करके मेरे साथ आफ को देखें पढ़ें यह चैनल को नए हो तो सब्सक्राइबर करें अब तक कि मेरे सारी वीडियो लगवा यदि आप मेरे र मिलेगा यह मेरा दवा है 100% आपको कम दो चार पढ़ेंगे तब आपको पूरे complete यूज मिलेंगे फ्रेंट्स मैंने जो भी वीडियो आपके स्मक्स आप तक पहुंचाया है यह प्रयास किया है कि complete यूज हो आपको फिर उसके लिए अलग से कोई प्रकाशन की किताब या को यह अलग से नोट बनाने की जिरुद्ध दाव है तो आई हम देखते हैं complete यूज हाफ को जो प्राइवी कंश्यूज करने वाला टापिक है तो फ्रेंट्स देखते हैं हम आफ इसका यर्थ का के संदर्व में का के संदर्व में संबंध बताने के लिए किया जाता है जहां पर जहां पर दो नाउन के बीच में संबंध की बात करें किया जाए तो वहां पर हम आफ का यूज करते हैं जैसे राम महाराज दसरत के पुत्र थे थीखने मैं अपने पिता दी के घर में नहीं रहता हूं यह मेरी बहन का इसे पुत्र यहां पर भाई और दसरत के पुत्र यह राम की के पुत्र थे तो फ्रेंट्स इस तुरह से आईसे संबंध बताने के भाव में हम आफ का यूज करते हैं यह देखते हैं कि आप हिंदी नोट करें राम दसरत के पुत्र थे तो आप कैसे लिखेंगे राम वाजदा किंग राम दसरत के पुत्रे राम वाजदा सन आफ किंग दसरत तो फ्रेंट्स यहां पर आप देख रहे हैं कि हमने आफ का प्रयोग किया संबंध दसरत में और राम के बीच संबंध बताने के लिए पितापुत्र के रूप में संबंध स्थापित किया रहा है इसलिए आफ का यूज किया गया तो दुझा मैं अपने पिता जी के घर में नहीं रहता हूं मैं अपने पिता जी का जो संबंध उस घर से है उसमें मैं नहीं रहता हूं कैसे आप करेंगे तो आप डूझे मैं पिता जी के घर में नहीं रहता हूं पिता जी के घर में यहां ड्रत है का क्या यह सब्सक्राइब करेंगे मैं अपने पिता जी के घर में नहीं रहता हूं रहता हूं पाफ प्रजेंट इंडिफेंटल से लिखेंगे आई डू नाट लीव मैं नहीं रहता हूं का नहीं रहता हूं इन दा हाउस आफ माई इन दा हाउस आफ माई फादर फ्रेंट लाब देख रहे हैं यह मेरे भाई की किताब है इस इज आबूक आफ माई ब्रदर आफ देख रहे हैं कि बूक और भाई के बीच में संब्द है कि मेरे भाई का प्यान है किताब है बेड़ है तो यहां पर आफ का यूज किया गया तो फ्रेंट साथ आप समझ रहे होंगे कि जहां पर भी कि दो नावन के बीचमें संबंध की बात हो वहां पर हम आपका यूज करते हैं आपसमझ रहे हों नहीं मिटाएं टो फ्रेंट्स में सभी के साथ सब को कर रहा हूं कि यहां पर संबंध की बात हो आप ध्यान देंगे वीचि इसका सेकंड डूज देखने माप तौल के संदर में इसका सेकंड यूज है माप तौल माप तौल के भाव में अगर फ्रेंट कोई चीस तौल ना हो माप ना हो मुझे काना कि एक किलो चीनी दे दो एक कप चाहे दो एक कप काफी दो दुकान पर जाएंगे 4 लोग है आप 4 कप काफी दो चाल काफी देना तो माप तो आप किशार लोग है मुझे चाहर चाहिए बात हो तो आप प्रिसे करेंगगे देख रहे कि मुझे एकक चाहिए दो आप पय। से लिखेंगे यहां गिव में एक कप लिए कप आफ की काफी जो भी कहना हो मुझे एक कप चाफी दिया आफ आफ काफ लोग किया गया एक कप्चा दीजिए एक कप काफी दीजिए बाह समझत रहा है न कराओ को मुझे एक फिलोचि दीजिए तब क्या करेंगे आप लिखेंगे गिव में एक किलोग्राम केजी आफ सुगर अगर आप कहना है गिव हीम क्या करेंगे अब देखिये अगर हम एक कप पानी की बात करें एक ग्लास पानी की बात करेंगे को आप लिखेंगे ब्रिंग मी एक ग्लास आफ वाटर एक पानी ले आओ एक ग्लास पानी ले आओ ब्रिंग मी एक ग्लास आफ वाटर कुछ प्रेंट्स गले में थाफ प्राव्लम है मौसम की वजह से एक ग्लास आफ वाटर टू क्लोग्राम साफ टुमाइटो टू क्लोग्राम साफ शूगर तो यह धन्से मात और कोई जिसका नहीं है तो हम इस संदर में इसका यूज़ करते हैं लेकिन नेक्ष्ट देखते हैं प्रेंट्स इसका थर्ड यूज़ आप देखेंगे गूर्ण बताने के लिए गूर्ण बताने के लिए गूर्ण के संदर्व में किसी को आप किसी से किसी के गूर्ण के संदर्व बता रहे हैं कि वह द्रीडिक्षा सक्ति वाला गप्ति है गुणी तो होगा वह बहुत आईरन मैं है तो आप ऐसी स्थिति में प्रेंट्स कैसे करें मेरे पिता जी माइफादर इस मैं आफ इस्ट्रांग विल द्रिडिक्षासक्ट माइफ इस्ट्रांग विल यहां पर आफ काई उच्किया आप देख रहे हैं अगर करना ही इस मैं आफ इसमान आफ इसमान आफ पावर इसमान आफ पावर आप का विच्किया गया इसमान आफ आइन देख रहे हैं अगर किसी के गुण की किसी के क्वालिटी की बात को हम करते हैं तो हम यहां भी आफ का यूश्ट करते हैं आप देख रहे हैं यद्यव फ्रेंट्स ज्यादा वीडियो लंबी नहीं हो इसलिए मैं इसलिए बहुत नहीं देता हूं तो मैं चाहूंगा कि आप इसको अपने अगे देखते हैं अगला है के विशय में बारे में कुछ बताने के लिए के विशय में के विशय में या किसी की यहीं बारे में कुछ बताने के लिए अगर मैं आपसे कहूं तो आप हिंदी नोट करें और देखते हैं का अप गांदी जी के विशय जानते हैं कि आप मेरे को यहां हो उसने अपने यात्रा की बिशें मुझसे सब कुछ बताया उसने अपने बिवाख के संदर्भ में मुझे पूरी जानकारी दिया तो फ्रेंट साइब देखते हैं इसको अगर मैं कहूं आप इंदे लिखे उसने मुझे उसके बाले में सब कुछ बताया तो केसे लिखेंगे या उसने अपने यात्रा के संदर्फ में मुझे बताया तो ही टोल्ड मी आफ इस ट्रावेल जांद दीजे ट्रावेल उसने अपने यात्रा के मिशे में मुझे बताया ठीक है न क्या आप गांदी जी के मिशे में जानते हों कैसे दिखाऊंगे आप आप महात्मा गांदी क्या आप महात्मा गांदी क्या आप महात्मा गांदी या फ्रेंट्ट इद्धेफ अबाउट से भी आप बोल सकते हैं लेकिन प्रेपोजिशन का यूज इतना इंपॉर्टेंट है कि आप कहीं भी यूज कर सकते हैं उसको एबाउट से भी बोल सकते हैं डू यू ने बाउट गांदी जी डू यू ने बाउट मी डू इस ट्रेविलिंग लेकिन फ्रेंट्स यदि आप चाहें एबाउट का कांसेप नहीं हुआ तो भी आप यहा कारण के संदर्व में या कारण के संदर्व में तो आप देख रहे हैं कि कारण के संदर्व में कैसे वही जो मैंने फ्राव वालें बताया था कारण के संदर्व में कैसे इस क्या जाएगा यह मैं आपसे कहूं वह बीमारी के कारण मर गया वह बुखार के कारण मर गया कालर लोग इंजवाय कर रहा है इसलिए आप उनके उपर हध्यान न दीजिए लोग अपने मस्त हैं सब वह कारण मर गया वह बुखार से मर गया विद्धाइड आफ फिवर बीमारी करनल मर गया वह खून की कमी के करनल मर गया तो फिद्धा वीडियो को लंबी नहीं के लिए आप बोर नहीं इसलिए मैं आप विदिया कांसेट आफ आप लिखेंगे इसके बाद आप जो भी चाहें काल्रा कैंसर लासा ब्लड जो भी कारण हो उस कारण को आप दिखाए देगे आपके यूंज से बात समझ रहे हैं ओ फ्रेंट हम देखते हैं इसका एक विश्च के अर्थ में से के भाव में लेकिन यहां भी का का अर्थ स्पा रहेगा फ्रेंट देखें बहुत से का है लेकिन अर्थ क्या श्रीक रहेगा का काई से आइम देते हैं यह मैं आप से कहूं कि मेरा घर इंट से बना हुआ है तो यहां पर फ्रेंट आप देख रहे हैं मेरा घर इंट से बना है अब मैं इसको कह सकता हूं कि माई हाउस इज मेड आफ ब्रीक अभी मैंने पीछली वीडियो फ्राम वाले इसमी बता था कि जो प्रोड़क्ट चेंज हो रहा है घर हीट से बना हीट घर में तोहां पर अगर प्रोड़क्ट उसी धंका हो तो आफ लगता है और प्रोड़क्ट लेकिन इसलिवां पर फ्राम लगेगा और यहां घर हीट से बन गया अगर आप चाहें तो मकान को तरवा देंगे तो बहुत इट सेफ निकल जाएंगी जो टूट भी जाएंगी तो कहीं ने कहीं मिस्तियों का यूज कर लेते हैं तो यहां पर जो प्रोड़क्ट सेफ रहत है तो आपधा भी आ लाए दोनों किस्टी में आफका प्रोल आप करेंगे माई आउसीं मेट ऑ भी माई हाउसीत मेट आफ इस्टों सब्या ने सिपा Clayton ने में कहुंँ किया कूर्शी प्लास्टिक कि बनी होई है किया कूर्शी या प्लास्टिक से बनी है बशिमेड प्लास प्लास्टिक को फिर से कुर्सी में या प्लास्टिक में बना सकते हैं तो यहाँ पर हम कैसे करेंगे इस चेयर देख लिए इस चेयर इस ने आफ प्लास्टिक यह कुर्शी प्लास्टिक की बनी हुई है यह ग्लास का है यह ग्लास प्लास्टिक की बनी हुई है यह ग्लास काज की बनी हुई है यह ग्लास चली मिट्टी की बनी हुई है तो हर जिगह पर हम फ्रेंट्स आफ का यूज करेंगे किस धंग से आप देख रहे हैं कि आफ के इं इंडिया अगर मैं भारत को यहां फोटेंगर में गर्मेंट करें अब का रजा सरकार यहां पर यह आप आता है देंगत प्रइंडिया पीश आफके जैसे आप सब्सक्राइब करें एक पीस आफ के इस धन से कि ड़ीन आफ ब्रिटेन तो प्रेंट्स ठीक है अब हम आज का लगभग आफ का कंप्रीट विजाब तक पहुंचाने का प्रयास किया यह प्रेंट्स कहीं कंफ्यूजिंग पॉइंट हो तो आप उसको कमेंट बाक्स में मुझे भी बताएं कि वीडियो कैसे लगी यह समझ में आये तो लाइक और शेयर करें तक इसका लाफ अजन लोगों तक भी पहुंचे फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो